हेलो एवरीवन, मैं आपका होस्ट और दोस्त Akash All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के सभी इंपॉर्टेंट current affairs हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर कवर करेंगे। ये वीडियो आप लोगों के सामने दो पार्ट्स में होगा। पहला पार्ट जहां पर हम क्वेश्चंस को डिटेल्स में पढ़ेंगे और उसके बाद आप लोगों के लिए आएगा वन लाइनर्स current affairs. तो टोटल लगभग हम 25 क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो कवर करने वाले हैं आज इस वीडियो के अंदर। कुछ को हम डिटेल्स में पढ़ेंगे जीके के साथ और कुछ क्वेश्चन को हम वन लाइनर्स की फॉर्म में लास्ट में पढ़ने वाले हैं। So there is lot to know and lot to discuss. अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया गया है, वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको सारे पीडीएफ चाहिए वन लाइनर्स के फॉर्म में तो वो सारे पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर अवेलेबल होंगे। टेलीग्राम का लिंक भी नीचे दिया गया है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, अगर आप वीडियो को देखने आए हैं और सीखने या फिर आप बोल सकते हैं किसी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछने वाला हूं। अगर आप उनका सही जवाब देते हैं तो इसका मतलब आप बहुत अच्छे तरीके से पुरानी चीज़ों को रिवीजन कर रहे हैं। अगर नहीं दे पा रहे हैं तो अभी आप लोगों ने रिवीजन करना स्टार्ट नहीं किया है, तो उन क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा और सभी क्वेश्चंस का जवाब देने की कोशिश करिएगा। तो चलो शुरू करते हैं आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट current affairs. केंद्र ने विनाशकारी चक्रवात अम्फन के दौरान मरने वालों के परिवारों को कितना मुआवजा देने की घोषणा की है? The centre has announced how much compensation for the families of those who died during the devastating cyclone Amphan. अब कितना मुआवजा दिया गया है उससे पहले हम जानते हैं थोड़ा सा अम्फन के बारे में। जैसे अम्फन कहाँ से उठा ये चक्रवात, तो बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी से उठने वाला ये चक्रवात था, जो पिछले 20 वर्षों में आए सभी चक्रवातों से भयंकर था। आप बोल सकते हैं सबसे स्ट्रोंग तूफान रहा अम्फन, जिसकी वजह से लगभग 72 लोगों के मारे जाने की अभी तक खबर आई है इंडिया के अंदर। इसका लैंडफॉल कहां पर हुआ? बांग्लादेश के जो हुतिया द्वीप है वहां पर अम्फन का लैंडफॉल हुआ था। अम्फन का स्पीड वेस्ट बंगाल अगर उड़ीसा के आसपास की बात करें तो 190 टू 200 किलोमीटर पर आवर के आसपास रहा। यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि अम्फन अम्फन ये नाम दिया किसने है? तो अम्फन नाम दिया गया है थाईलैंड द्वारा। किसके द्वारा? थाईलैंड ने ये नाम दिया है, अम्फन नाम दिया है। और ये जो है प्री मानसून जो था ये साइक्लोन था, प्री मानसून साइक्लोन था अम्फन। I hope. और 2 लाख रुपए दिए जाएंगे मरने वालों को, जो नेक्स्ट किन है मरने वालों को, उनको 2 लाख रुपए जो है सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। अगला क्वेश्चन है, 4 बार के ग्रैंड स्लैम एकल चैंपियन एस्ले कपूर का हाल ही में 83 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। 1958 में उनकी एकमात्र हार किस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में हुई थी? Four time grand slam singles champion Ashley Cooper passed away recently at the age of 83, which only loss in 1958 came in which grand slam tournament?
And the correct answer is French Open. 1958 में उन्होंने सारे ग्रैंड स्लैम इवेंट जीत लिए थे चारों में से, लेकिन एक में उनका हार हुआ था, सेमीफाइनल में वो हार गए थे और वो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट था फ्रेंच ओपन। तो एशले कूपर की हाल ही में काफ़ी दिनों से इनकी तबीयत खराब थी, उसी के चलते इनका हाल ही में निधन हो गया है। और उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने सारे ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट जीते एक्सेप्ट फ्रेंच ओपन हुए। फ्रेंच ओपन में ये सेमीफाइनल में हार गए थे। अगर हम बात करते हैं फ्रेंच ओपन की, अभी हाल ही में 2020 का फ्रेंच ओपन को टाल दिया गया है, जो कि अभी मई और जून में होना था। अब ये सितंबर, अगस्त सितंबर इसका डेट दिया गया, देखते हैं होगा कि नहीं होगा। लेकिन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि फ्रेंच ओपन जो 2019 में हुआ था उसके सिंगल विनर्स कौन थे? And the correct answer is Rafael Nadal, Rafael Nadal और एशले बार्टी और आसले बार्टी। अगर मैन कैटेगरी बात करते हैं तो राफेल नडाल, अगर वुमेन्स बैटरी की बात, वुमेन्स कैटेगरी की बात करते हैं तो एशले बार्टी जो थी ये 2019 का इन्होंने फ्रेंच ओपन जीता था। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, किस देश ने खुद को ओपन स्काईज ट्रीटी से अलग होने की घोषणा की है? Which nation has announced its intention of withdrawing itself from the open skies treaty? And the correct answer is America. America ने ओपन स्काईज ट्रीटी से अलग होने की घोषणा की है। अब ये ट्रीटी कब साइन हुई थी? 1 जनवरी 2002 को इस ट्रीटी को साइन किया गया था और लगभग इसमें 35 मेंबर स्टेट थे, 35 अलग अलग देश थे जिन लोगों जिन्होंने इस ट्रीटी को साइन किया था। क्यों थी ये treaty? To improve military transparency, confidence between two super powers. ठीक है, तो यूएस और अमेरिका के बीच में हुई थी ये ट्रीटी, ओपन स्काईज ट्रीटी, जिसमें बाद में जो है लगभग 35 मेंबर्स बने और इस ट्रीटी के तहत ये 35 के 35 मेंबर्स एक दूसरे की जगह पर अनआर्म्ड होके जो है जा सकते थे। अगर बात करें किर्गिस्तान, यहाँ पर एक ऐसा मेंबर था जिसने इस ट्रीटी को साइन तो किया लेकिन कभी रेटिफाई नहीं किया। ठीक है, तो पूछा जा सकता है the one member who signed it but not ratified it, that is Kyrgyzstan. Kyrgyzstan वो अकेला मेंबर था इस ट्रीटी का जिसने इसको साइन तो किया था लेकिन कभी रेटिफाइड नहीं किया। अब इस ट्रीटी से अमेरिका जो है बाहर आ गया है ओपन स्काईज ट्रीटी से, जो 18 साल पहले हुई थी 1 जनवरी 2002 को। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले आप मुझे कमेंट करके बताएंगे रशिया के प्रेसिडेंट का नाम और यहाँ की करेंसी का नाम। देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाएंगे। दूसरा, अभी जो अमेरिका के राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, ये किस नंबर के राष्ट्रपति हैं ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। देखते हैं आप लोगों को चीजें याद रहती है या नहीं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? When was International Day for Biological Diversity observed? And the correct answer is 22 मई। 22 मई को मनाया गया International day for biological diversity, अंतर्राष्ट्रीय विविधता दिवस कब मनाया गया? 22 मई को। अब इसका थीम क्या था इसके बारे में मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, अगर अभी तक आपको पता है तो एक बार कमेंट करके बताओ। 22 मई को मनाए गए बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे का थीम क्या था? Next question, which state government has launched the break the chain cartoon campaign? किस राज्य सरकार ने ब्रेक द चेन कार्टून अभियान शुरू किया है? And the correct answer is Kerala. Kerala ने शुरू किया है। केरल के जो हेल्थ मिनिस्टर है के के शैलजा, केरल की हेल्थ मिनिस्टर है के के शैलजा, उनके द्वारा एक कैंपेन चलाया गया जिस कैंपेन का नाम था break the chain cartoon campaign. और इस कैंपेन में बहुत सारे फेमस कार्टूनिस्ट ने पार्टिसिपेट किया और इस कैंपेन का मकसद था to spread awareness among people, ठीक है, लोगों के बीच कोरोना वायरस के प्रति लोगों को जागरूक करना, ठीक है। तो इसमें जो कार्टूनिस्ट आए उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट जो है अपनी प्रतिभा दिखाई, अलग अलग तरीके से उन्होंने कुछ कार्टून्स जो है दीवारों पर पेंट किए और उस पेंट के जरिए लोगों को उन्होंने जागरूक करने का काम किया। और इस ब्रेक द चेन कार्टून अभियान का थीम भी था और इसका थीम क्या था, विषय था, इसका विषय था एसएमएस। क्या था? SMS. SMS stand for sanitizer, mask और आप क्या बोल सकते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग। तो यहां पर उन्होंने इस जो ब्रेक द चेन कार्टून अभियान शुरू किया केरल में के के शैलजा द्वारा, तो इसमें जो थीम रहा, इसका विषय रहा एसएमएस, कि लोगों को बताए कि वो सैनिटाइजर का इस्तेमाल करे, बार बार अपने हाथ धोए, अगर कहीं निकलते हैं तो मास्क पहन के निकले और सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करे। तो ये था एसएमएस उसका ब्रेक द चेन कार्टून अभियान का थीम। अगर हम केरल की बात कर रहे हैं, केरल केरल जो है ये सदर्न स्टेट के अंदर भारत में आता है। यहाँ का हाईएस्ट पीक अनाईमुडी है जो वेस्टर्न घाट का भी हाईएस्ट पीक है। केरल में साइलेंट वैली नेशनल पार्क है जो काफ़ी फेमस है। अगर हम बात करते हैं केरल के सीएम और गवर्नर की, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हाल ही में केरल के सीएम कौन, सॉरी केरल के सीएम कौन है और केरल के गवर्नर कौन है। देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाते हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, who has been elected as the new chairman of Jammu Kashmir Public Service Commission? Jammu Kashmir Lok Seva Aayog के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? And the correct answer is B R Sharma. अब सवाल उठता है बी आर शर्मा का पूरा नाम क्या है? तो बी आर शर्मा का पूरा नाम है ब्रिज राज शर्मा। तो ब्रिज राज शर्मा को जम्मू कश्मीर के लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया। किसको? ब्रिज राज शर्मा को। जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019, जम्मू कश्मीर का जो पुनर्गठन नियम है 2019 का, उसकी धारा तिरानवे के तहत इनको जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। अब जम्मू कश्मीर की बात हुई है तो थोड़ा सा जम्मू कश्मीर में जो हाल फिलहाल में चीज़ें हुई हैं उसे एक बार जल्दी से रिवाइज करा देता हूँ। जम्मू कश्मीर 31 अक्टूबर 2019 को यूनियन टेरिटरी में डिवाइड कर दिया गया, Ladakh as a new territory and union territory और जम्मू कश्मीर। ठीक है, पहले ये एक ही स्टेट हुआ करता था। यहाँ पर टोटल डिस्ट्रिक्ट 20 है और यहाँ पर एक पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने जम्मू कश्मीर के अंदर जिनका नाम रहा गिरीश चंद्र मुर्मू। राज्यसभा की सीटें 4, लोकसभा की 5। अगर बात करें जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश that is Geeta Mittal, पहले जज जिन्होंने भारत के संविधान के तहत शपथ ली जम्मू कश्मीर में, वो रजनीश ओसवाल बने। यहाँ नए मुख्य निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किए गए जिनका नाम था हृदयेश कुमार। अगर वुलर झील की बात करते हैं तो ये ताजे पानी की एशिया की सबसे बड़ी झील है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी जम्मू कश्मीर से। अब यहाँ पर कुछ और ऑप्शन है। गोविंद राजुलू चिंटाला, इनको हाल ही में किसका नया अध्यक्ष बनाया गया है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और दिलीप उम्मेन, इनको हाल ही में किसका नया अध्यक्ष बनाया गया है, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। देखते हैं आप लोगों को पुरानी चीजें याद है या नहीं। अगला क्वेश्चन, कपड़ा मंत्रालय की मुंबई स्थित कपड़ा समिति को पीपीई कवरलेस की जांच और प्रमाणित करने के लिए नौवीं अनुमोदित प्रयोगशाला के रूप में नामित किया गया। भारत के वर्तमान कपड़ा मंत्री का नाम बताइए। The Mumbai based textiles committee of ministry of textiles was named as the ninth approved lab to test and certify PP coveralls. Name the current textile minister of India. दरअसल हुआ क्या है कि हमारा देश पीपीई किट बनाने में दूसरे नंबर पर आ गया है। पीपीई is क्या है, पीपीई का फुल फॉर्म क्या है, अभी आएगा थोड़ी देर में, अगर तब तक आपको पता है तो आप कमेंट करके बताइएगा। तो जब कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ भारत में, तब भारत के अंदर एक पीपीई किट भी नहीं बनता था, लेकिन आज कोरोना वायरस के चलते लेट आए दुरुस्त आए, भारत जो है आत्मनिर्भर हो गया है और पूरे वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर पीपीई का मैन्युफैक्चरर बन गया है, प्रोड्यूसर बन गया है। और हम इस कंडीशन में हैं अब कि आने आने वाले दिनों में हम पीपीई को, जो पीपीई किट है, उनको दूसरे देशों में एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। और इसी के तहत भारत में 9 लैब्स बनाई गई है जो इन पीपीई किट्स को अप्रूव्ड करती है। और नौवीं इस आ, आप बोल सकते हैं कवरलेस जो पर, लैब की जो आ, की गई है उसे प्रमाणित कर दिया गया है टेक्सटाइल मिनिस्ट्री द्वारा। और टेक्सटाइल मिनिस्टर के हमारे जो मंत्री हैं उनका नाम है स्मृति ईरानी। I hope आपको समझ आ गया होगा क्या क्या इंपॉर्टेंट जानकारी थी कि भारत के अंदर नो लैब है जो पीपीई किट्स को क्या करती है, टेस्ट करती है, सर्टिफाई देती है, सर्टिफिकेट, क्योंकि ताकि उनकी गुणवत्ता में कोई भी कमी ना रहे।
ठीक है, पीपीई किट्स किन लोगों के लिए है? हेल्थ केयर और मेडिकल्स जो प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए है, उनको बचाए ताकि जब वो हमारा इलाज कर रहे हो उनके अंदर संक्रमण फैलने की बहुत कम संभावना हो। तो एक तरीके से डॉक्टरों को बचाने का काम करती है पीपीई किट्स। ठीक है, और भारत में जब कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ उस समय भारत में एक भी पीपीई किट नहीं बनती थी। आज भारत जो है आत्मनिर्भर में आगे बढ़ा और इसका second largest producer in the world बन गया है और आने वाले दिनों में इसको वो बाहर देशों में एक्सपोर्ट भी कर सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं। And the next question is, अंतर्राष्ट्रीय विविधता दिवस जो कि 22 मई को मनाया गया, इस बार उसका विषय क्या था? The International Day for Biological Diversity observed every year on May 22. What is the theme for IDB 2020? And the correct answer is our solution are in nature. तो इस बार 22 मई को मनाए गए बायोडाइजी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे का थीम था our solution are in nature. माफ़ी चाहूँगा। And the correct answer is our solutions are in nature. तो दोस्तों ये थे आज के हमारे सारे इंपॉर्टेंट current affairs. अब वन लाइन current affairs को हम डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। And the first question is, हाल ही में जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो जो जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं B R Sharma. Question number two, Andaman में पाए जाने वाले दुर्लभ पाम के पेड़ को विलुप्त होने से बचाने के लिए किस राज्य में रोपित किया गया? ये क्वेश्चन मैं आपको पहले करा चुका हूँ, केरल में। अभी मैंने क्वेश्चन पूछा था केरल के सीएम और गवर्नर का नाम बताइए, कुछ लोगों ने नहीं बताया, अब तो बताओ। अब दूसरा, जम्मू कश्मीर के नए मुख्य निर्वाचन अधिकारी, अभी मैंने आपको रिवाइज कराया था, उनका नाम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। जम्मू कश्मीर के मुख, नए मुख्य निर्वाचन अधिकारी कमेंट करो। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में एयरटेल अफ्रीका ने किसके साथ मिलकर कोविड 19 से प्रभावित बच्चों और परिवार की मदद के लिए समझौता किया है? यूनिसेफ के साथ मिलकर एयरटेल अफ्रीका ने समझौता किया है, जो कोरोना वायरस से प्रभावित बच्चे हैं और परिवार है उनकी मदद करेगा एयरटेल अफ्रीका। अब सवाल उठता है यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में किस देश ने ओपन स्काई संधि से अलग होने की घोषणा की है? एंड that is America. एक जुल एक जनवरी 2002 को इस ट्रीटी को साइन किया गया था और 18 साल बाद अमेरिका ने इस ट्रीटी से अलग होने की घोषणा कर दी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, मई 2020 तक कौन सा देश पीपीई बॉडी कवर का अग्रणी निर्माता होगा? दैट इज चीन। चीन पहले नंबर पर होगा और भारत दूसरे नंबर पर। चीन की मुद्रा का क्या नाम है ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। दोस्तों मैं एक क्वेश्चन आप लोगों से आपको रिवीजन कराने के लिए पूछता हूं, तो जवाब जरूर दिया करो। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस राज्य सरकार ने एवरीबडी विल गेट एम्प्लॉयमेंट योजना शुरू करने का निर्णय लिया है? मध्य प्रदेश ने। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के भी नए निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किए गए थे, उनका नाम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। एफआईआर आपके द्वार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, जीवन शक्ति योजना, जीवन अमृत योजना और आप बोल सकते हैं सार्थक ऐप, ये मध्य प्रदेश में लॉन्च हुई। तो एक आप मुझे बता दो कि मैं क्या पूछा था, हाँ, नए निर्वाचन अधिकारी मध्य प्रदेश के कौन है। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस देश ने तीन दिनों के लिए राष्ट्रीय ध्वज को आधा फहराए जाने की घोषणा की है? अमेरिका ने। कारण क्या रहा? जो कोरोना वायरस के प्रति जिन लोगों की डेथ हुई है कोरोना वायरस के कारण, उन लोगों के सम्मान में आधा ध्वज को झुकाएगी अमेरिका। तो दोस्तों अब समय है चीज़ों को रिवाइज करने का। अगर अभी तक आप लोगों ने रिवीजन रिवाइज नहीं किया है तो एक बार मैं जल्दी से आपको रिवाइज कराऊंगा। आप कहीं भी बैठे हो फटाक से बोलकर जवाब देना कि जैसे मैं आपके सामने बैठकर पूछ रहा हूं। तो बताइए, जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? बी आर शर्मा। बहुत बढ़िया, इनका पूरा नाम बताएंगे आप? बी आर शर्मा का पूरा नाम? Very good, Brijraj Sharma. Question number two, Andaman में जो पाम का पेड़ मिलता है वो विलुप्त होने की कगार पर है और उसको जो है अब कि, किस दूसरे देश में जो है रोपित किया गया है, क्या आप बताएंगे? बहुत बढ़िया, Kerala. Question number third, Airtel Africa ने किसके साथ मिलकर प्रभावित बच्चों और परिवारों की मदद के लिए समझौता किया है? यूनिसेफ। ओपन स्काई संधि से कौन सा देश अलग हो गया है? अमेरिका। मई 2020 तक पीपीई बॉडी कवर का अग्रणी निर्माता कौन सा होगा? Largest producer of PPE kit, China. Question number six, everybody will get employment योजना किसने शुरू की? मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस देश ने तीन दिनों के लिए राष्ट्रध्वज को आधा फहराए जाने की घोषणा की? अमेरिका। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, वोडाफोन समूह के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो वोडाफोन ग्रुप के नए अध्यक्ष बन गए हैं Jean Francois van Boxmeer. Question number nine, FICCI ladies organisation के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन के नए अध्यक्ष बने हैं Jahnavi Phukan. Question number tenth, विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया? तेईस मई को। क्वेश्चन नंबर इलेवंथ, टिड्डियों के हमले में सबसे अधिक प्रभावित कौन सा राज्य है? राजस्थान। राजस्थान के सीएम और गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। अभी हाल ही में राजीव गांधी आ, कल्याण योजना थी, राजीव गांधी ग्राम, मेरे को याद नहीं आ रहा है, हाँ चलो फिर या कभी याद आएगा तो बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किसे दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन के लिए विश्व बैंक के अभ्यास प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया गया? Abhas Jha. Question number thirteen, RBI ने किस बैंक को पंद्रह हजार करोड़ रुपए ऋण देने की घोषणा की? एग्जिम बैंक को पंद्रह हजार करोड़ रुपए देगा आरबीआई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आत्मनिर्भर अभियान के तहत सरकार ने मधुमक्खी पालन के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए? पांच सौ करोड़। अब जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। बोलिएगा, वोडाफोन समूह के नए अध्यक्ष हाँ हाँ, very good, Jean Francois van Boxmeer. FICCI ladies organisation के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? जाह्नवी फुक्कन को। विश्व कछुआ दिवस तेईस मई, बहुत बढ़िया। टिड्डियों के हमले में सबसे अधिक प्रभावित राज्य राजस्थान। दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन के लिए विश्व बैंक के अभ्यास प्रबंधक के रूप में नियुक्त किया गया है आभास झा, अभ्यास for Abhas. Question number thirteen, RBI ने किस बैंक को पंद्रह हजार करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की? एग्जिम बैंक को। आत्मनिर्भर अभियान के तहत सरकार ने मधुमक्खी पालन के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए? पाँच सौ करोड़। आगे बढ़ते हैं, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। इंग्लिश में एक बार, who has been appointed as the chairman of Jammu and Kashmir Public Service Commission? That is B R Sharma. Question number two, in which state were the rare palm trees found in Andaman kept from extinction? Kerala. Airtel Africa signed an agreement to help children and families affected by COVID nineteen. With whom? UNICEF. Question number fourth, which country announced its separation from the Open Skies Treaty? America. Question number fifth, which country is the leading manufacturer of personal protective equipment PPE body cover as of May 2020? China. Question number sixth, which state government to start the Everybody Will Get Employment scheme? Madhya Pradesh. दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने मई के current affairs के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, आज 25 तारीख है, करा दो। सिर्फ 25 रुपए में आपको पूरे महीने के current affairs भेज दिए जाएंगे। आज के बाद आप लोगों को थर्टी रुपीज़ पे करना होगा। तो आज आप लोगों के लिए ऑफर का आखिरी दिन है। आज ही इस नंबर पर पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे करो, उसका स्क्रीनशॉट भेज दो, आपको ऐड कर दिया जाएगा। सारे current affairs मिलेंगे जितने मई के अंदर हुए हैं, ताकि एग्जाम टाइम पे जब आप रिवीजन करने बैठे तो आपको वीडियोस ना देखने पड़े, आपके पास अपना मटेरियल हो। तो आज ही अपना नाम अनाउंस कराएं, सॉरी रजिस्ट्रेशन कराएं आज ही। Question number seventh, which country announce the half hoisting of nation national flag for three days? America. Question number eight, who has been appointed as new chairman of Vodafone Group? Jean Francois van Boxmeer. Question number ninth, who has been appointed as national president of FICCI Ladies Organization? Janhvi Phukkan. World Turtle Day is observed on 23rd of May. Which state is currently most affected by locust attack? Rajasthan. Question number 12, who has been appointed as the practice manager of the World Bank for Climate Change in South Asia? That is Abhas Jha. Question number 13th, RBI announced a loan of 15,000 crore to which bank? Exim Bank. And the question number 14th, how much crore have been allocated by the government for beekeeping under self-reliance campaign? That is 500 crore. तो दोस्तों ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट current affairs. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करिएगा।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all.